नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम एक बार पुनः आपको InFocus Civil Academy में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बहुत बेहतरीन टॉपिक लेके आए हैं जो आने वाले एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण साबित होगा। आज के टॉपिक में हम पर्यायवाची को पढ़ेंगे और पर्यायवाची हिंदी के अंतर्गत पर्यायवाची हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं, फिर वो चाहे RO/ARO का एग्जाम हो, चाहे आपका पीसीएस का एग्जाम हो या अदर स्टेट के कोई भी एग्जाम हो जिसमें हिंदी पूछी जाती है, वहां पर्यायवाची तो आते ही आते हैं। और आज के वीडियो आप अगर आज की वीडियो को अगर आपने देखा है तो समझ लो कि आपने एक क्वेश्चन अपना श्योर कर दिया और इससे बाहर आपका पर्यायवाची नहीं पूछे जाएंगे, क्योंकि मैंने लगभग लगभग सभी पर्यायवाचियों को एक सिस्टमेटिक ढंग से एक चित्र के माध्यम से मैंने बताने का प्रयास किया है। जैसे आज आपके सामने देखो ये दिख रहे हैं गणेश जी, इसके बाद जिसे तोता अर्थात सुआ जिसे कहते हैं, इसे लोग पट्टू भी बोल देते हैं। ये है आपके पति पत्नी, इनके पर्यायवाची। इसके बाद हाथी, इसके पर्यायवाची। इसके बाद आपका इंद्र, इनके पर्यायवाची। सूर्य देवता, इनके पर्यायवाची। इसके अलावा आपके जो चंद्रमा है उनके पर्यायवाची। इस तरीके से मैंने सभी पर्यायवाचियों का एक बेहतरीन कलेक्शन आपके सामने प्रस्तुत किया है। मुझे उम्मीद है कि ये आज के इस वीडियो के जो पर्यायवाची हैं आपके एग्जाम में जरूर आपको सफलता दिलाने में सहायता प्रदान करेंगे। तो दोस्तों अब हम चलते हैं मुख्य रूप से एक एक पर्यायवाची को चित्र के माध्यम से पढ़ने जाएंगे। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इसका। ये बच्चा घोड़ा है, ये क्या है? घोड़ा है। ये सामने लिखा है घोड़ा, और घोड़ा के पर्यायवाची अक्सर एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। घोड़ा के पर्यायवाची हमारे एग्जाम में अक्सर पूछ लिए जाते हैं। तो आज हम देखेंगे जैसे अश्व, घोड़ा को क्या बोलते हैं बेटा? अश्व बोलते हैं। घोड़े को अश्व भी बोलते हैं। घोड़े का एक पर्यायवाची घोटक होता है। घोटक वास्तव में घोड़े का तत्सम शब्द है, ठीक है ना। घोटक, घोटक पर्यायवाची भी है घोड़े का, और ये तत्सम शब्द भी है घोड़े का, ठीक है ना। घोड़े को बच्चा तुरंग भी बोला जाता है, घोड़े को बच्चा वाज भी बोला जाता है, घोड़े को ही सैंधव बोला जाता है। याद रखना, सैंधव घोड़े का पर्यायवाची है, जबकि सिंधु पर्यायवाची समुद्र का होता है। इसके बाद यहां पर ये देख लीजिएगा कि रवि सुत अर्थात सूर्य के पुत्र भी घोड़े को ही कहा जाता है। रवि मतलब सूर्य हो गया, सुत मतलब पुत्र, अर्थात घोड़े को रवि सुत कहा जाता है, अर्थात सूर्य का पुत्र कहा जाता है। सरता पर्यायवाची भी बच्चा किसका है? घोड़े का ही पर्यायवाची है। इसके साथ साथ दधिका पर्यायवाची कोई पूछ ले किसका है, तो ये भी आपका घोड़े का ही पर्यायवाची है। इसके अलावा एक बड़ा इंपॉर्टेंट पर्यायवाची है लिबलिबी। लिबलिबी आपसे पूछ लिया जाए किसका पर्यायवाची है तो कहोगे सर ये घोड़े का पर्यायवाची है। मजा आ गया। इसके बाद है किसका पर्यायवाची है, तो ये भी बच्चा किसका पर्यायवाची है? घोड़े का पर्यायवाची है। घोड़े के ये जितने भी महत्वपूर्ण पर्यायवाची है, मैंने सभी पर्यायवाची को इस चित्र में और इस स्लाइड में आपके सामने दे रखा है। अश्व हो, अश्व भी घोड़े का पर्यायवाची है, घोटक भी घोड़े का पर्यायवाची है, तुरंग भी घोड़े का पर्यायवाची है, वाजी हो गया, सैंधव हो गया, ये सभी घोड़े के पर्यायवाची हैं। इधर रवि सुत, सरता, दधिका, लिबलिबी है, ये सभी के सभी घोड़े के पर्यायवाची हैं। तो इसके बाद हम चलते हैं अन्य पर्यायवाची की तरफ। घोड़े के बाद हम देखेंगे ये बच्चा जो आपको दिख रहा है ये असुर है। असुर मतलब दानव, दानव मतलब दैत्य, दैत्य मतलब संबर, संबर मतलब जो रात्रि में चले अर्थात रजनीचर। ये सभी बेटा ये दानव के पर्यायवाची हैं। और दानव को हम किस नाम से जानते हैं? दानव को दनुज के नाम से भी जाना जाता है। दानव को किस नाम से बच्चा जाना जाता है? तो दानव को हम दनुज भी कह सकते हैं, दानव को हम दैत्य भी कहते हैं, दानव को हम दनुज भी कह देते हैं और दानव को हम दैत्य भी कहते हैं। देखो दानव का एक पर्यायवाची दनुज है, एक पर्यायवाची दानव का क्या है? दैत्य है, अर्थात दानव को ही हम दैत्य कहते हैं। दानव का एक पर्यायवाची आप दानव ही है, मतलब दानव को दानव ही बोलते हैं। असुर, ये असुर कहो या दानव कहो या दैत्य कहो या दनुज कहो, बात एक ही है। इसके बाद और क्या है? राक्षस भी इसका एक पर्यायवाची है। तमी चर, तमी मतलब होता है अंधकार, और अंधकार में चर मतलब अंधकार में चरने वाला भी कौन होता है? दनुज होता है, असुर होता है, दानव होता है। निशाचर, जो रात में चलता है वो निशाचर कह सकते हैं उसको, अर्थात रात में चलने वाला दानव ही होता है। संबर भी दानव का पर्यायवाची है, या कह सकते हो कि असुर का पर्यायवाची है। इसके बाद रजनीचर, रजनी मतलब रात होता है, और रात में चलने वाला भी कौन होता है? याद रखना रात में विचरण करने वाला दनुज ही होता है, अर्थात असुर होता है। पिशाच भी असुर को ही बोलते हैं। ये सारे के सारे असुर के पर्यायवाची हैं। इसके बाद रात्रिचर पर्यायवाची किसका है? तो कहोगे सर ये भी दानव का पर्यायवाची है या असुर का पर्यायवाची है। देव रिपु पर्यायवाची किसका है? तो ये भी आपका असुर का पर्यायवाची है। देव मतलब देवता, रिपु मतलब बैरी, जो देवताओं का बैरी हो उसे क्या कहते हैं? उसे दानव ही कहा जाता है, और दानव ही देवताओं के क्या होते हैं? वैरी होते हैं। यातु धान पूछे किसका पर्यायवाची है? तो यातु धान पर्यायवाची भी आपका किसका है? आपका असुर का पर्यायवाची है। तो ये असुर के महत्वपूर्ण पर्यायवाची थे। अब हम आपको लेके चलते हैं एक अन्य पर्यायवाची चंद्रमा। आपके सामने ये जो दिख रहे हैं ये कौन है? ये आपके चंद्रमा है। चंद्रमा को कई नामों से जाना जाता है और एग्जाम में इनसे पर्यायवाची चंद्रमा से अक्सर पर्यायवाची पूछ लिए जाते हैं। तो आज आपको देखना है चंद्रमा के पर्यायवाची। किसके पर्यायवाची? चंद्रमा के पर्यायवाची। तो चंद्रमा के कई सारे महत्वपूर्ण पर्यायवाची हैं, जैसे चंद्रमा को शशि कहते हैं, आप जानते होंगे कि चंद्रमा को शशि कहते हैं। आप ये भी जानते हैं कि चंद्रमा को रजनीश कहते हैं, अर्थात रजनी मतलब रात होता है, ईश मतलब देवता होता है, अर्थात रात का देवता भी चंद्रमा को ही कहा जाता है। इसके बाद चंद्रमा को ही राकापति भी कहा जाता है, चंद्रमा को ही बच्चा राकेश के नाम से जाना जाता है। छपाकर भी किसे कहते हैं? तो चंद्रमा को ही कहते हैं। निशाकर किसे कहते हैं? तो ये भी याद रखना चंद्रमा को कहते हैं। निशाकर आ जाए तो चंद्रमा का पर्यायवाची हो जाएगा, और निशाचर आ जाए तो धनुष का पर्यायवाची हो जाएगा, अर्थात राक्षस का पर्यायवाची हो जाएगा। विधु किसको किसे कहते हैं? तो विधु भी भाई साहब आपका ए, चंद्रमा का ही नाम है विधु, चंद्रमा का पर्यायवाची है और मयंक के नाम से भी चंद्रमा को ही जाना जाता है। इसके बाद रोहिणी पति, अर्थात इनकी पत्नी का नाम क्या था? रोहिणी था, अर्थात चंद्रदेव की पत्नी का नाम रोहिणी था, इसीलिए रोहिणी पति इनको कहा जाता है। इनको कलानिधि भी कहा जाता है, इसलिए कलानिधि कहा जाता है क्योंकि ये महीने भर अपनी कलाएं बदलते रहते हैं, कभी छोटे कभी बड़े, कभी बहुत बड़े तो कभी बिल्कुल छोटे तो कभी बिल्कुल विलुप्त जैसे दिखाई देने लगते हैं, अर्थात ये कलाएं बदलते हैं, इसलिए इनको कलानिधि कहा जाता है। इनका एक पर्यायवाची कुमुदनी पति है। क्या है बच्चा? कुमुदनी पति इनका पर्यायवाची है। किसका? चंद्रमा का पर्यायवाची। कौमुदी पति भी चंद्रमा का ही पर्यायवाची है। तारकेश्वर भी बच्चा पर्यायवाची किसका है? तो ये चंद्रमा का ही पर्यायवाची है। इसके अलावा सारंग पर्यायवाची किसका है? तो ये चंद्रमा का पर्यायवाची है। सारंग बादल का भी पर्यायवाची होता है। दोसाकर किसका पर्यायवाची है? तो ये भी आपका चंद्रमा का ही पर्यायवाची है। इसके अलावा मृग लांछन किसका पर्यायवाची है? तो ये भी सब चंद्रमा के पर्यायवाची है। तो उम्मीद है आपको चंद्रमा के सारे के सारे पर्यायवाची आपको समझ में आ गए होंगे। अब हम चलते हैं कुछ अन्य पर्यायवाची की तरफ, और वो आपके सामने आता है ये ये भाई साहब आपके सामने जो खड़े हैं ये सूर्य देवता है। ये कौन है? ये सूर्य देवता है, और सूर्य देवता से अक्सर एग्जाम में पर्यायवाची शब्द पूछ लिए जाते हैं। ये आपके सामने सूर्य देवता हैं, और देखो भाई साहब सूर्य देवताओं को थोड़ा सा इसको यहां लगा देते हैं। हाँ, सूर्य देवता है। ये कौन है? तो ये हमारे हैं सूर्य देवता, ये हमारे हैं सूर्य देवता, सूर्य देवता, सूर्य देवता हैं। ये हमारे हैं सूर्य देवता, और इनके पर्यायवाची कई सारे हैं आपके सामने लिखे हैं। जैसे दिनकर भी किसे कहते हैं? सूर्य को ही कहते हैं। दिनकर पर्यायवाची कोई पूछे किसका है तो कहोगे सर ये सूर्य का पर्यायवाची है दिनकर। फिर दिवाकर पर्यायवाची किसका है? ये भी सूर्य का है। जो दिन से रिलेटेड है वो सारे सूर्य के पर्यायवाची है। देखो भास्कर पर्यायवाची किसका है? ये भी सूर्य का पर्यायवाची है। इसके अलावा आदित्य पर्यायवाची किसका है? ये भी सूर्य का पर्यायवाची है। इसके अलावा सविता पर्यायवाची किसका है? तो ये भी सूर्य का पर्यायवाची है। अर्क पर्यायवाची किसका है? तो ये भी सूर्य का पर्यायवाची है। हरि पर्यायवाची किसका है? तो ये भी सूर्य का है। रवि किसका है? तो ये भी सूर्य का है। और भानु पर्यायवाची किसका है? तो ये भी कह दोगे सर सूर्य का ही पर्यायवाची आप सारे बताए दे रहे हो। हमने कहा सही है। सो सहस्त्रांशु किसका पर्यायवाची है? ये भी सूर्य का ही पर्यायवाची है। दिनमणि किसे कहते हैं? तो सूर्य को ही बोलते हैं। अहरपति किसे कहा जाता है? तो ये भी सूर्य को ही कहा जाता है। आफताब बड़ा इंपॉर्टेंट पर्यायवाची है, किसका है? तो सूर्य का है। सूरज सूर्य को ही कहा जाता है। पूसा पर्यायवाची किसका है? तो ये भी सूर्य का ही है। पतंग पर्यायवाची बच्चा किसका है? तो ये भी सूर्य का ही पर्यायवाची है। इसके अलावा मार्तंड पर्यायवाची कोई आपसे पूछ ले किसका है? तो ये भी सूर्य का है। मार्तंड, मार्तंड किसे कहते हैं? दिन का जो समय होता है, दोपहर का समय, उसे मार्तंड कहा जाता है। उस समय सूर्य 90 डिग्री पर होता है, ठीक है ना।
दिनेश पर्यायवाची किसका है? तो ये भी सूर्य का होता है। और अंशुमाली मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्यायवाची ऑफ द सन, ये अंशुमाली भी है। इसके बाद प्रभाकर भी किसे कहा जाता है? तो ये भी सूर्य का पर्यायवाची है। तो ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट पर्यायवाची सारे के सारे किसके हैं? सूर्य के ही पर्यायवाची हैं। तो आपको उम्मीद है कि ये समझ में आ रहा होगा, बहुत अच्छे तरीके से दिमाग में चढ़ रहा होगा, क्योंकि सामने चित्र है और चित्र के सामने उनके सभी महत्वपूर्ण जो एग्जाम में पूछे गए हैं और जिनके पूछे जाने की संभावना है, वो सभी पर्यायवाची मैंने एक ही चित्र में आपको सामने दिखा दिए हैं। अब चलते हैं आगे। आगे आ रहे हैं हमारे सामने, ये जो आपके सामने सीना ताने खड़े हुए हैं, ये भाई साहब इंद्र भगवान। कौन है? इंद्र भगवान है। और इंद्र, इंद्र के पर्यायवाची इंद्र भगवान नहीं है, इंद्र देवता है, याद रखिएगा। अब इंद्र के पर्यायवाची की बात करते हैं। देखो इंद्र हाथ में क्या लिए है? एक वज्र लिए है, ठीक है ना। तो इंद्र का अस्त्र है, ठीक है ना, इंद्र का बेसिकली शस्त्र या अस्त्र, ये आपका इंद्र है, ये महोदय, और ये है इंद्र। इनके बीच में कहीं लिख दिया जाए इंद्र, यहां पर लिख दो इंद्र, यहां पर इंद्र, ये है भाई साहब इंद्र। अब ये इंद्र के सारे पर्यायवाची हैं, जैसे इंद्र को अमरपति कहा जाता है, चलो इंद्र को अमरपति हमने कह दिया। इंद्र को हम क्या कहते हैं? अमरनाथ भी इंद्र का पर्यायवाची है, अमरनाथ भोले बाबा का भी पर्यायवाची होता है, याद रखिएगा। पुरंदर भी किसे कहते हैं? इंद्र को ही कहते हैं। पुरंदर का मतलब होता है किलों को तोड़ने का, तोड़ने वाला। वैदिक काल में पुरंदर देवता बड़े फेमस देवता हुआ करते थे, इंद्र का ही नाम था पुरंदर। देवपति भी कहा जाता है किसको? इंद्र को ही कहा जाता है, ठीक है ना। सुरपति किसे कहा जाता है? यह भी इंद्र को ही कहा जाता है। देवेंद्र अर्थात देवों के सबसे मेन जो व्यक्ति है वो कौन है? वो इंद्र है, ठीक है। देवेश अर्थात देवों के सभी देवताओं के ईश कौन है? इंद्र देवता ही है, सबसे मेन है ये इंद्र। मधवा किसे कहा जाता है? तो इंद्र को ही कहा जाता है। मेघराज किसे कहा जाता है? तो इंद्र को ही। पानी आनी बरसाते रहते हैं इंद्र देवता, ठीक है ना। आपने कृष्ण लीला देखी होगी, वहां पर इंद्र देवता नाराज हो जाते हैं, खूब सारा पानी बरसाते हैं तो भगवान श्री कृष्ण गोकुल में पर्वत उठा लेते हैं, ठीक है ना, इसलिए इनको मेघराज कहा जाता है। वज्रधर, देखो ये वज्र को हाथ में लिए हैं, ये देखो वज्रधर दधीच की हड्डी से बनाया था, इंद्र लेकर चला गया था, ये वज्रधर है। तो ये भी किससे बना हो, मतलब ये किसका पर्यायवाची है? इंद्र का पर्यायवाची है, ठीक है ना। गिरिधर किसका है? भगवान श्री कृष्ण का पर्यायवाची है, भगवान विष्णु का पर्यायवाची है, ठीक है ना। तो वज्रधर हो गया, धर मतलब धारण करने वाला, वज्र मतलब वज्र को धारण करने वाला कौन हो गया? इंद्र हो गया। गिरी मतलब गिरी मतलब पर्वत को धारण करने वाला कौन हो गया? भगवान श्री कृष्ण हो गए। इसके बाद, इसके बाद आपका वृहत, वृत्रहा, वृत्रहा किसका पर्यायवाची है? ये भी इंद्र का पर्यायवाची है। इनकी पत्नी का नाम सची था, इनकी पत्नी का नाम सची था, इसलिए इनको सचीपति भी कहा जाता है, याद रखेगा। सुत्रामा भी किसका पर्यायवाची है? आपका इंद्र का ही पर्यायवाची है। अमरपति भी किसका पर्यायवाची है? दोबारा लिख, अमरपति, अच्छा अमरनाथ और अमरपति दोनों इसी के पर्यायवाची हैं। पर्वतारी किसका पर्वत पर्यायवाची है? तो ये भी महोदय का पर्यायवाची अर्थात इंद्र का पर्यायवाची। सबसे इंपॉर्टेंट इंद्र का पर्यायवाची है बच्चा बिडौजा, बिडौजा याद कर लीजिएगा, इंद्र का ही पर्यायवाची है, पूछा जाता है एग्जाम में। कौशिक पर्यायवाची किसका है? तो ये भी इंद्र का पर्यायवाची है, ठीक है ना, कौशिक इंद्र का पर्यायवाची है। सतमन्यु किसका पर्यायवाची है? ये भी इंद्र का पर्यायवाची है। शक्र किसका पर्यायवाची है? तो ये भी बच्चा इंद्र का ही पर्यायवाची है।
इसके बाद ब्रसा पर्यायवाची किसका है? तो ये सारे का सारा इंद्र के पर्यायवाची है। तो उम्मीद है कि इंद्र के सारे पर्यायवाची आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आ गए होंगे और आपके दिमाग में छप गए होंगे। आप एक बार केवल स्लाइड को देखिएगा, इस वीडियो को बस एक दो बार आप देख लीजिएगा और एग्जाम हॉल में चले जाइएगा, कम से कम एक एग्जाम में एक क्वेश्चन आप टिक करके जरूर आइएगा। पर्यायवाची से अगर पूछा गया तो आपका आंसर जरूर टिक होगा। इसके बाद ये देखो सामने खड़े कौन है? हाथी देवता है। ये जो सामने खड़े हैं आपके, ये कौन है? ये हाथी हैं, ठीक है ना। हाथी को कई नामों से जाना जाता है, हाथी को कई नामों से जाना जाता है। देखो हाथी के दो ठो दांत होते हैं, हाथी के कितने दांत होते हैं? दो ठो दांत होते हैं, एक दांत ये है और एक दांत ये है, इसीलिए इसको दांत को रद बोलते हैं। दांत को क्या बोलते हैं? रद बोलते हैं, इसीलिए इसको द्विरद कहा जाता है। हाथी का एक पर्यायवाची क्या है? द्विरद है। हाथी को ही दंती कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चा? इसको दंती कहा जाता है, ठीक है ना। हाथी को ही करी कहा जाता है, बड़े इंपॉर्टेंट है। हाथी को ही कुंजर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कुंजर कहा जाता है। चोल काल में कुंजर मल्ल क्या हुआ करता था? कुंजर मल्ल हस्त सेना का अधिकारी हुआ करता था, कुंजर मल्ल उसको कहा जाता था, सॉरी हाथी सेना का अधिकारी हुआ करता था, उसे कुंजर मल्ल कहा जाता था, ठीक है ना। और कुदरच्चे गर्र किसे कहा जाता था? जो अश्व सेना का अधिकारी हुआ करता था उसे कुदरच्चे गर्र कहा जाता था। तो याद रखें कुंजर हाथी का पर्यायवाची है, करी भी हाथी का पर्यायवाची है, दंती भी हाथी का पर्यायवाची है। द्विरद मतलब दो दांत हो जिसके, वो भी कौन है? हाथी ही होता है, ठीक है ना। गज, गज भी कौन है? हाथी का पर्यायवाची है। इसके बाद गयंद भी किसका पर्यायवाची है? ये भी बच्चा हाथी का ही पर्यायवाची है। कुंभी किसका पर्यायवाची है? तो ये भी हाथी का पर्यायवाची है। और गजेंद्र भी किसका पर्यायवाची है? तो ये भी हाथी का ही पर्यायवाची है, ठीक है ना। याद रखना सिंधुर पर्यायवाची किसका है? तो ये हाथी का है। याद रखना सिंधु पर्यायवाची समुद्र का है, सैंधव पर्यायवाची घोड़े का है, और सिंधुर पर्यायवाची किसका है? हाथी का पर्यायवाची है। वारण किसका पर्यायवाची है? तो कहोगे सर हाथी का पर्यायवाची है। नाग पर्यायवाची किसका है? तो ये भी हाथी का पर्यायवाची है। तो सारे के सारे हाथी के महत्वपूर्ण पर्यायवाची एक ही स्लाइड में आपके सामने प्रस्तुत है। आप इनको देख लीजिए, लिख लीजिए और याद कर लीजिए और एग्जाम में जाकर के टिक भी मार आइएगा, ठीक है ना। आपके सामने देखो ये दो महोदय खड़े हैं, एक महोदया खड़े हैं, ठीक है ना। महोदय की स्थिति हमेशा ऐसे ही रहती है, याद रख लेना, और महोदया की स्थिति ऐसी रहती है, ठीक है। पति महोदय हैं और ये हैं पत्नी। तो जरा देखिए, ये देखो, ये पति को क्या कहा जाता है? भर्ता कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चा? पति को भर्ता कहा जाता है, ठीक है ना। बैगन का भरता नहीं कहना, बस भर्ता कहना। और ये है भार्या महोदय। पत्नी को क्या कहा जाता है? भार्या कहा जाता है, ठीक है ना। पति का पर्यायवाची क्या है? भरतार है। क्या है पर्यायवाची? भरतार है। पति को ही क्या कहते हैं? बल्लभ कहते हैं। क्या कहते हैं? बल्लभ कहते हैं। पति को ही बच्चा बालम भी कहा जाता है। इसी को बच्चे को प्राण प्रिया भी कहा जाता है, प्राण प्रिया, ठीक है ना।
प्राण प्रिया, इसमें थोड़ा सा यार गलत लिख गया, प्राण प्रिय इसे कहते हैं, ये प्रिया नहीं, ये इसको प्रिय कर दो, ये प्राण प्रिय है और ये है प्राण प्रिया। ये कौन है? प्राण प्रिया है। और ये कौन है? पति, अर्थात कौन है? प्राण प्रिय होता है। पति को ही खविंद भी कहते हैं। क्या कहते हैं? खविंद भी कहते हैं। पति को ही जीवन धारा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जीवन धारा कहा जाता है। और पति का ही एक पर्यायवाची आर्य पुत्र होता है। तो ये सारे के सारे पर्यायवाची पति के पति के हैं, बस इसको करेक्शन कर लीजिएगा, इसमें प्राण प्रिय की जगह प्राण प्रिय होना चाहिए, ठीक है ना। पत्नी का पर्यायवाची भार्या होता है। पत्नी को अर्धांगिनी भी कहते हैं, शरीर का आधा पार्ट वो मतलब अर्धांगिनी बोला जाता है उसको, ठीक है ना। दारा भी पति को ही, पत्नी को ही कहा जाता है, दारा जैसी हुई जाती है कुछ समय बाद, आपने देखा होगा। पत्नी को ही कलत्र कहा जाता है, कलाएं करती रहती हैं इसलिए कलत्र कह दो इनको कहा जाता है, याद रखने का तरीका है। पति को ही धरनी, सबको धरती धरती रहती है इसलिए धरनी भी कह, कह सकते हो आप पति को। सहधर्मणी भी पति को कहा जाता है, अर्थात साथ साथ धर्म का पालन करती है पत्नी अपने, ठीक है ना, इसीलिए सहधर्मिणी भी इसी को कहा जाता है। पत्नी को जया भी कहा जाता है। जया, जया किसका है पर्यायवाची? तो पत्नी का पर्यायवाची। तो ये सारे के सारे इस महोदया के पर्यायवाची हैं और ये सारे के सारे इस भर्ता के पर्यायवाची है, अर्थात इस बैगन के भर्ता के पर्यायवाची हैं। कुल मिलाकर पति के पर्यायवाची हैं। तो इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी, इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं है। हम चलते हैं आगे, आगे और पर्यायवाची, महत्वपूर्ण पर्यायवाची को देखेंगे। ये आपके सामने आ गए भैया सुआ पट्टू, हमारे गांव में बोलते हैं इनको सुआ पट्टू, बाकी आप लोग बोलोगे इनको तोता। क्या बोलोगे? तोता बोलोगे। इसी को पट्टू बोलते हैं, इसी को तोता बोलते हैं, इसी को सुग्गा बोलते हैं, इसी को कीर बोलते हैं। तो फिलहाल इसके पर्यायवाची देख लेते कौन कौन से हैं। ये है तोता, तोता को ही सुआ बोला जाता है। ये बच्चा कौन है? ये है तोता। कौन है? तोता। तोता को ही क्या बोलते हैं? सुआ बोलते हैं। तोता को ही क्या बोला जाता है? दंडिम प्रिय बोला जाता है। क्या बोला जाता है? दंडिम प्रिय बोला जाता है। तोता को ही रक्ततुंड कहा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? रक्ततुंड भी इसी को कहा जाता है, तोते को। इसके अलावा याद रखना, सुख पर्यायवाची किसका है? तो सुख पर्यायवाची भी तोते का है। कीर पर्यायवाची किसका है? तो ये भी आपका तोते का है। सुग्गा पर्यायवाची किसका है? तो ये भी आपका तोते का ही पर्यायवाची है। तो तोते के ये कुछ महत्वपूर्ण पर्यायवाची है। आगे चलते हैं अन्य पर्यायवाची की तरफ, और ये आपके सामने आ गए प्रभु गजानन प्रभु। अब इनके देखिए बड़े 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 अच्छे अच्छे पर्यायवाची हैं, देखिएगा जरा, श्री गणेश वाले हैं सब आपके सामने। ये आए, थोड़ा पेन निकल लिया जाए। ये देखो सबसे महत्वपूर्ण जो पर्यायवाची है, इनके सारे पर्यायवाची ज्यादातर आप लोगों को याद होंगे, और नहीं भी याद है तो एक बार देख लीजिए भाई साहब, एक स्लाइड में देख लोगे, दस पंद्रह बीस मिनट का जो वीडियो है इसमें आपका एक कम से कम एक क्वेश्चन आपका हमेशा के लिए क्लियर हो जाएगा।
तो ये गजानन है, ठीक है ना। इनका पर्यायवाची विनायक है। ये थोड़ा का बगल में लिख गया है, का को थोड़ा गुस्सा आ गया तो इधर आ गया, बाकी का को आप बगल में लिख लीजिए, ठीक है ना। इनका विनायक पर्यायवाची है। इन्हीं का पर्यायवाची एक दंत है। देखो द्विदंत अर्थात द्विरद, दंत को रद भी बोलते हैं, द्विरद पर्यायवाची हाथी का होता है। इनके एक दंत होता है। इस चित्र में जरूर इनके दो दांत हो गए, याद रखना। हाथ गणेश जी के कभी भी दो दांत दिखाई नहीं देते। गणेश जी का एक दांत कटा हुआ होता है, केवल एक दांत होता है, इसीलिए इनको एक दंत कहा जाता है, एक दंत। तो इनको लंबोदर कहा जाता है, क्योंकि देखो इनका उदर कितना लंबा लंबा निकला है बाहर, इसलिए इनको लंबोदर कह दिया जाता है। इनको भैया लड्डू बहुत पसंद है, इसलिए इनको मोदक प्रिय कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मोदक प्रिय कहा जाता है। और इनको गजानन भी कहा जाता है। यहाँ पर नीचे छुपा हुआ उसको निकाल के लिख लीजिएगा। इसको गज बदन भी कहा जाता है। गज मतलब हाथी, बदन मतलब शरीर, अर्थात जिनका शरीर हाथी जैसा हो उसे गज बदन भी कहते हैं। याद रखना इनको हेरंब भी कहा जाता है। गणेश भगवान को क्या बोला जाता है? हेरंब भी बोला जाता है। इनको भवानी नंदन भी कहा जाता है, क्योंकि भवानी भवानी पर्यायवाची होता है पार्वती जी का और उनके पुत्र हैं, इसलिए इनको भवानी नंदन कहा जाता है। विघ्न विनाशक कहा जाता है। कितने भी विघ्न आपके जीवन में आ जाएं, आप गणेश जी को भक्त, गणेश जी को सबसे पहले शुरुआत गणेश जी की ही होती है, क्योंकि ये विघ्न विनाशक है, सभी प्रकार के विघ्नों का क्या कर देते हैं? नाश कर देते हैं। गौरी सुत इनको कहा जाता है, गौरी सुत, ठीक है ना, ऊ की मात्रा छोटी वाली लगा लो, गौरी सुत। यहाँ पर गौरी, गौरी माता पार्वती का पर्यायवाची और उनके पुत्र हैं, इसलिए गौरी सुत इनको कहा जाता है। महाकाय भी इन्हीं को कहा जाता है, अर्थात आपका गणेश जी को कहा जाता है, क्योंकि इनका शरीर एकदम भौकाली टाइप का है, महाकाय जैसा, महाकाय भी बोल दिया गया। तो ये आपके गणेश जी हो गए। गणेश जी के अलावा और भी महत्वपूर्ण पर्यायवाची है आपके सामने। ये आए, ये भैया, ये आप लोगों की कैटेगरी का हो सकता है, जरा ध्यान दीजिए, ठीक है ना। ये उनकी कैटेगरी का है जो पढ़ाई में थोड़ा सा दिमाग कम लगाते हैं, ये उनकी कैटेगरी का है। अब आप लोग बताइए ये कौन है, ठीक है ना। तो ये कौन है, जो जवाब देगा कमेंट में जवाब दीजिएगा कौन है। भाई साहब ये महोदय हैं, ये महोदय हैं गधे। इनको क्या कहेंगे? गधे, ठीक है ना, गधा कहेंगे, गधे नहीं गधा कहेंगे। ये महोदय गधा हैं। और देखते हैं गधा के कौन कौन से पर्यायवाची हैं, सीख लीजिए, आपको जरूरत पड़ेगी कभी ना कभी, ठीक है ना। तो याद रखना गधा को धूसर कहा जाता है। धूसर इसलिए कहा जाता है, देखो रंग कैसा है, धूसर टाइप का रंग है, एकदम गड़बड़ टाइप का रंग है, धूसर कह दिया। इसको खर भी कहते हैं, क्या कहते हैं? खर भी कहते हैं गधे को। इसको एक बड़ा इंपॉर्टेंट पर्यायवाची है बैसाख नंदन। बैसाख नंदन भी किसे कहा जाता है? तो गधे को ही बैसाख नंदन भी कहा जाता है। याद रखिएगा गधे को ही रासभ भी कहा जाता है। गधे को और क्या कहा जाता है? रासभ कहा जाता है। एक पर्यायवाची गधे का है चक्रीवान। क्या है बच्चा? चक्रीवान पर्यायवाची भी गधे का है। गधे का तत्सम शब्द है गर्दभ, ये तत्सम शब्द है गधे का, पर्यायवाची भी है गधे का, ठीक है ना, इस चीज को याद रख लीजिएगा। इसके बाद शीतला देवी जो माता होती हैं, माता का एक रूप है शीतला माता, ठीक है ना, और वो शीतला माता की सवारी कौन है? आपका जो है गधा ही होता है, इसलिए गज शीतला वाहन भी इन्हें कहा जा, इसे कहा जाता है। इसे बेसर भी कहा जाता है, याद रखना गधे को और क्या कहा जाता है? बेसर भी कहा जाता है।
इसको शंख कर्ण भी कहा जाता है। गधे को शंख कर्ण इसलिए बोला जाता है क्योंकि देखो इसके कान बिल्कुल शंख की तरीके से हैं कि नहीं, ये देखो, ये एकदम ये ये देखो एकदम शंख कान, कान और इसका शंख, मतलब शंख और इसका कान लगभग सेम दिखता है, इसीलिए इसको शंख कर्ण भी कहा जाता है। तो उम्मीद है कि गधे का पर्यायवाची सबको समझ में आ गया होगा, ठीक है ना, और आपको मजा भी आ रहा होगा। अब चलते हैं गधे के बाद और किसको बात देखेंगे। और ये भैया आग का पर्यायवाची, ये आग का पर्यायवाची तो जला देगी, वैसे भी जलती हुई आग देखो दिख रही है आपको। और इसके पर्यायवाची क्या है, बड़े महत्वपूर्ण पर्यायवाची हैं। जैसे इसके अन्य महत्वपूर्ण पर्यायवाची की हम बात करेंगे तो आजा भाई साहब पेन, पेन थोड़ा कभी कभी घूम जाता है, आज ये आया और हमने पेन को किया ऐसे, इसको नीचे किया और ये आपको बताया आग के पर्यायवाची। तो आग को वैश्वानर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई साहब? आग को वैश्वानर कहा जाता है। आग को ही ज्वलन कहा जाता है। अनल किसे कहा जाता है तो वो आग को ही कहा जाता है। सूची किसे कहा जाता है तो वो आग को ही कहा जाता है मेरे दोस्तों। इसके अलावा धूमकेतु किसे कहते हैं तो वो भी आग का ही पर्यायवाची है। पावक किसका पर्यायवाची है तो वे भी आग का ही पर्यायवाची है। हुतासन किसे कहते हैं तो ये भी हम आग को ही कहते हैं। इसके बाद कृशानु बड़ा इंपॉर्टेंट पर्यायवाची है, किसका है तो आग का ही पर्यायवाची है। इसके बाद प्रज्वलित पर्यायवाची किसका है तो ये भी भैया आग का ही पर्यायवाची है, ठीक है ना, प्रज्वलित ये तो नाम से ही याद आ गया। उग्र पर्यायवाची किसका है तो ये भी आग का ही पर्यायवाची, आग एकदम उग्र टाइप की जलती है। वहनी पर्यायवाची किसका है तो ये भी आग का ही पर्यायवाची है, ठीक है ना, वहनी। अनल किसका पर्यायवाची है तो ये भी आग का ही पर्यायवाची है। संध्या पर्यायवाची किसका है, ये सब आग के पर्यायवाची हैं, बड़े महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण पर्यायवाची हैं, याद रखना। कोई पूछ ले आपसे कलिंग पर्यायवाची किसका है तो ये भी आग का ही पर्यायवाची है, कलिंग, ठीक है ना। वैसे तो कलिंग आपका उड़ीसा को बोलते हैं, ठीक है। प्रज्वलित पर्यायवाची किसका है तो ये भी भैया आग का ही पर्यायवाची है। दहनी किसे कहते हैं तो ये भी हम आग को ही कहते हैं। और उद्धार किसे कहा जाता है तो ये भी आग को ही कहा जाता है। लास्ट में व्यक्ति को आग के द्वारा ही उद्धार मिलता है, ठीक है ना, ऐसे दिमाग में रखिएगा। तो ये सभी के सभी आग के क्या है, महत्वपूर्ण पर्यायवाची है। अब हम चलते हैं अन्य पर्यायवाची की तरफ, वो आए सामने पर्यायवाची यहाँ पर आपके और भी हैं। जैसे यहाँ पर देखो ये पर्वत दिख रहा है तो ये सारे के सारे पर्वत के पर्यायवाची हैं। ये आपकी पृथ्वी दिख रही है तो ये सारे के सारे पृथ्वी के पर्यायवाची हैं। और ये आपके बादल दिख रहे हैं तो ये सारे के सारे पर्यायवाची बच्चा किसके हैं, बादल के हैं। तो जैसे ये पर्वत है तो पर्वत को, पर्वत कभी चलता है क्या? नहीं, पर्वत कभी नहीं चलता, इसलिए इसका एक पर्यायवाची क्या है, अचल। अर्थात पर्वत का एक पर्यायवाची क्या है, अचल। पर्यायवाची किसका है तो कहोगे सर पर्वत का पर्यायवाची अचल होता है। पर्वत का ही पर्यायवाची गिरी होता है। पर्वत का ही पर्यायवाची अद्रि होता है। पर्वत को ही हम शैल कहते हैं, पर्वत को ही हम तुंग कहते हैं। तुंग का मतलब ऊंचाई होता है, और जैसे तुंगता शब्द आया है, ठीक है ना, और इसीलिए तुंग। पर्वत 90% ऊंचे ही होते हैं, 90% क्या सारे पर्वत ऊंचे ही होते हैं।
अचल भी किसे कहते हैं? दोबारा लिख गया है, कोई दिक्कत नहीं। मही किसे कहा जाता है? भी पर्वत का ही पर्यायवाची है, ठीक है ना। मही पृथ्वी का भी पर्यायवाची होता है। धराधर पर्यायवाची किसका है? तो ये भी पर्वत का है। और नग पर्यायवाची किसका है? तो ये भी भाई साहब पर्वत का ही पर्यायवाची है। इसके बाद ये कुछ पृथ्वी के पर्यायवाची आपके सामने लिखे हैं, जैसे वसुधा किसे कहते हैं? तो पृथ्वी को ही कहा जाता है। वसुंधरा किसे कहा जाता है? तो ये भी पृथ्वी को ही कहा जाता है। मेदनी किसे कहा जाता है? तो ये भी पृथ्वी मैया को ही कहा जाता है। क्षिति किसे कहा जाता है? पृथ्वी को ही कहा जाता है। उर्वी किसे कहा जाता है? तो ये भी हम पृथ्वी माता को ही कहते हैं। इसके बाद छोड़ी किसे कहा जाता है? तो ये भी पृथ्वी मैया को कहा जाता है। मही किसे कहा जाता है? तो ये भी पृथ्वी माता को ही कहा जाता है। धरणी पर्यायवाची किसका है? पृथ्वी का है। अवनी पर्यायवाची किसका है? तो आपका पृथ्वी का ही। अवनी, अंबर पर्यायवाची आकाश का है और अवनी पर्यायवाची पृथ्वी का है। जलद, याद रखना दा शब्द लास्ट में लग जाए तो वो बादल का पर्यायवाची होता है और जा शब्द बाद में लग जाए तो वो फिर कमल का पर्यायवाची होता है, ठीक है ना। जलद पर्यायवाची जैसे किसका है? बादल का है, लेकिन जलज पर्यायवाची किसका हो जाएगा? कमल का हो जाएगा। घन पर्यायवाची किसका है? बादल, घन घोर घटा, ठीक है ना, याद रख लीजिएगा। अभ्र पर्यायवाची भी किसका है? बादल का ही होता है। उसके बाद वारिद, वारिद, वारी मतलब होता है पानी और दे, जिसके अंदर पानी भरा हो अर्थात बादल, यहीं पर वारिज लिख के आ जाता तो ये कमल का पर्यायवाची हो जाता। पयोद पर्यायवाची किसका है? पय मतलब पानी या अमृत होता है, ठीक है ना, तो ये आपका ए, बादल का पर्यायवाची हो गया। तोयद पर्यायवाची याद रखना, दा जरूर लगा होगा, अगर ये दा लगा है लास्ट में तो याद रखना वो बादल का है, और अगर जा लग जाए लास्ट में तो वो कमल का पर्यायवाची हो जाता है। जैसे वारी धर, वारी माने पानी और धर माने धारण करना, जो पानी को धारण करता है वो बादल है। पयोधर मतलब पय मतलब होता है पानी और धर मतलब धारण करने वाला, पानी को धारण करने वाला आपका पयोधर अर्थात बादल होता है। नीरद अर्थात नीरद, नीर को धारण करने वाला कौन है? बादल है, ठीक है ना। जबकि नीरज पर्यायवाची किसका है? कमल का पर्यायवाची है। इसका एक पर्यायवाची जीभूत है, याद रखना किसका? बादल का पर्यायवाची है। और अंबुद पर्यायवाची किसका है? ये भी बादल का है। जबकि अंबुज अगर हो जाता तो ये कमल का पर्यायवाची है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में चित्रात्मक प्रस्तुति के तहत हमने इतने महत्वपूर्ण पर्यायवाची की चर्चा की। अब अगले वीडियो में अन्य पर्यायवाची की हम चर्चा करेंगे। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।